तो अगर आपके मन में कोई प्रश्न है, बड़े दिनों से कोई आंसर नहीं मिल रहा है किसी चीज़ का, सवाल बहुत है जिसका आपको लगता है कोई इंसान जवाब नहीं दे पाएगा, तो आप एक बार ये साढ़े चार का, तीन से पाँच का जो टाइम है ब्रह्म मुहूर्त का, उठिए, आंखें बंद करिए और अपने क्वेश्चंस पूछिए। जब आपका एग्ज़ाम होता था, सुबह कोई ट्रेन पकड़नी होती थी तो बिना किसी अलार्म के पहले नींद खुल जाती है। जब इंसान को उठना होता है तो सिर्फ विल पावर काम करती है। जिस दिन आपके अंदर वो विल पावर आएगी, आपको अलार्म की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप सुबह उठ जाएंगे।
कहा जाता है कि सुबह उठो, सुबह उठो, इससे काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं शरीर को, मन को। और ऐसे देखा गया है कि पीएम मोदी हो या अक्षय कुमार, अपने बहुत सारे इंटरव्यू में उन्होंने बताया है कि वो सुबह उठते हैं। तो क्या सुबह उठना Success की सीढ़ी है या फिर उसके और भी कई फ़ायदे हैं, तो उसके बारे में आप बताएं।
सुबह उठने से सबसे पहले तो दुनिया सो रही होती है और आप उठ जाते हो तो लोगों से आगे हो जाते हो। पर ये सफलता का एक कारण है, ये हम नहीं कह सकते। कई लोगों की जॉब होती है नाइट की, तो वो बेचारे कहेंगे कि हम तो फिर असफल ही हो जाते हैं। कई लोग कंफर्टेबल फील करते हैं, जैसे स्टूडेंट हैं वो रात रात भर पढ़ने में ही कंफर्टेबल फील करते हैं। उनको मैं नहीं कोई टारगेट करना चाहता हूँ, पर हाँ, सुबह उठने की जो प्रैक्टिस है ये आपकी लाइफ में डिसिप्लिन क्रिएट करती है। और जैसे कि हमने बचपन से सुना होगा कि सूर्य को जल चढ़ाइए, ठीक है, सूर्य आपका बलवान होगा। नहीं, दरअसल सूर्य को जल चढ़ाने की जो प्रैक्टिस है वो आपके जीवन में अनुशासन क्रिएट करने की प्रैक्टिस है। और आज की दुनिया में, भाग दौड़ की दुनिया में सबसे बड़ी किसी की समस्या है तो वो अनुशासन की है। प्लानिंग होती है, फिर हमारे लाइफ में डिसिप्लिन क्रिएट होता है, फिर रूटीन क्रिएट होता है और यही रूटीन आपकी लाइफस्टाइल बनती है। इसीलिए जब आप सुबह उठने का एक डिसिप्लिन बनाते हैं तो आपकी लाइफस्टाइल चेंज हो जाती है। और क्या-क्या होता है, सुबह उठने से बहुत सारे साइंटिफिक बेनिफिट आपको मिलते हैं। सबसे पहली चीज़ तो जो है कि ये द बेस्ट टाइम है जब आप मेडिटेशन कर सकते हो, क्योंकि आसपास शोर नहीं होता है। आपके कॉम्पिटिटर्स आपसे दो तीन घंटे बाद जग रहे हैं तो आप दो तीन घंटे वैसे ही उनसे आगे हो जाते हो। इसके अलावा जो सूर्य की रोशनी मिलती है उससे आपको विटामिन डी का बेनिफिट मिलता है, बोन्स स्ट्रांग होती हैं, आप हेल्दी महसूस करते हैं। तो there are many scientific benefits, many medical benefits जो सुबह उठने से आपको मिलते हैं। पर जो सबसे लॉजिकल आपको इस बात को समझना चाहिए वो ये है कि अगर आप अपने आप से प्रॉमिस करके दो महीने तक लगातार मॉर्निंग में किसी भी बहाने से उठ जाते हैं तो आप अपनी लाइफ में डिसिप्लिन क्रिएट कर रहे हैं। और जब जब आप अपनी लाइफ में डिसिप्लिन क्रिएट करेंगे किसी भी चीज़ का, आप मोटिवेट फील करेंगे और मोटिवेशन से फिर आपकी आगे की जर्नी क्रिएट होती है। बाकी अगर मैं चीज़ों की बात करूँ, सुबह उठना डिसिप्लिन के साथ साथ सबसे ज़्यादा यूज़फुल होता है आपके माइंड के रिलैक्समेंट के लिए। आपका माइंड देखिए, किस कोई भी सफल व्यक्ति है, असफल व्यक्ति है, एक ही चीज़ उसमें फ़र्क डालती है, दोनों कानों के बीच का जो चीज़ है वो है आपका दिमाग, ठीक है। आपका माइंड जितना रिलैक्स रहेगा, शांत रहेगा, तो धोनी की तरह आप बड़े-बड़े आप टाइटल भी जीत के ले आओगे। जितना आप डिस्टर्ब रहोगे, स्ट्रेस रहोगे, तो सामने पड़ी चीज़ें भी ना आपको कठिन लगने लग जाएंगी, रिलेशनशिप कठिन हो जाएंगे, करियर कठिन हो जाएगा। इसीलिए सुबह उठना अपने आप को एक चैलेंज देना है। अच्छा, अब आप में से कई लोग कहोगे कि अलार्म तो बहुत लगाए, 4 बजे से लेके 5 बजे के बीच में 10 अलार्म लगा दिया आपने, पर सुबह उठ नहीं पाए। तो बस वो दिन याद रखना जब स्कूल की ट्रिप जा रही थी तो 4 बजे का अलार्म लगाते थे, 3:30 पे उठ जाते थे। जब आपका एग्ज़ाम होता था, सुबह कोई ट्रेन पकड़नी होती थी तो बिना किसी अलार्म के पहले नींद खुल जाती है। तो ये सिर्फ आपकी अ, फालतू की बातें हैं। जब इंसान को उठना होता है तो सिर्फ विल पावर काम करती है। जिस दिन आपके अंदर वो विल पावर आएगी, आपको अलार्म की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप सुबह उठ जाएंगे।
तो जब फ़ायदे के बारे में आपने बता ही दिया है तो ये भी बता दीजिए कि सही समय कौन सा है सुबह?
बेसिकली हमारे जो कल्चर में, सनातन धर्म में माना जाता है, वो सूर्य उदय से डेढ़ घंटे पहले अगर आप उठ जाते हैं तो बहुत बेनिफिशियल माना जाता है। अब अलग-अलग क्षेत्रों में सूर्योदय अलग-अलग समय पे होता है, तो आप अपने हिसाब से गणनाएं कर लीजिएगा। इसको ही ब्रह्म मुहूर्त भी कहे जाते हैं। ब्रह्म मुहूर्त फॉर अ रीज़न कहा जाता है इसको। हमारी दादी नानियाँ बताती थी कि ईश्वर इस समय सबसे करीब होते थे धरती के। तो अगर आपके मन में कोई प्रश्न है, बड़े दिनों से कोई आंसर नहीं मिल रहा है किसी चीज़ का, सवाल बहुत है जिसका आपको लगता है कोई इंसान जवाब नहीं दे पाएगा, कोई डिवाइन पावर, कोई थर्ड पावर जवाब देगी, तो आप एक बार ये साढ़े चार का, तीन से पाँच का जो टाइम है ब्रह्म मुहूर्त का, उठिए, आंखें बंद करिए और अपने क्वेश्चंस पूछिए। यू बहुत सारे लोगों ने अपने एक्सपीरियंस से बोला है, यूनिवर्स उन क्वेश्चंस के आंसर करता है। अब खुद आके यूनिवर्स आंसर नहीं करेगा, कभी उसको आपको अपने क्वेश्चन का आंसर किसी यूट्यूब वीडियो में मिल जाएगा, किसी न्यूज़पेपर के आर्टिकल में मिल जाएगा, किन्हीं दो लोगों की बातचीत में मिल जाएगा। तो अगर आपके ऐसे कुछ प्रश्न हैं तो ज़रूर आपको इस टाइम पे जो ईश्वर हैं, जो एक थर्ड पावर है, उससे पूछने चाहिए। एक चीज़ और है जो मैं आपके दर्शकों को ज़रूर बताना चाहूँगा। अगर कई लोग आप में से ऐसे भी होंगे जिनकी अपने आप ही आँख खुल जाती है चार बजे, और ये एक पीरियोडिक टाइम चलता रहता है कि दो हफ्ते तक आपकी आंखें खुलती हैं, फिर नहीं होता ये काम, फिर अचानक से फिर सुबह आपकी आंखें खुलने लग जाती हैं। आप इस टाइम पे ग्रेटिट्यूड शो किया करो। ग्रेटिट्यूड मतलब एक लाइन से बस ये समझ लीजिए कि दुनिया में कितना गम है, आपका गम ही सबसे ज़्यादा कम है। आपका जो गम है, जिसे आप स्ट्रेस समझ रहे हो, जो टेंशन समझ रहे हो, एक्चुअल में आपसे हज़ार गुना ज़्यादा लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, आपके पास बहुत कम है। आप जो लाइफ जी रहे हो वो किसी की एक ड्रीम लाइफ है। तो हमेशा इस चीज़ के लिए ग्रेटिट्यूड शो करिएगा। आप छोटी चीज़ों के लिए ग्रेटिट्यूड शो करेंगे, ऊपर वाला आपको और ज़्यादा चीज़ें देने लगेगा।